नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम न्यूस 24 मैं हूँ वैशाली बीते दिन गुर्दासपुर के गाउन लमीन कराल में चार नौजवानों द्वारा मा के साथ स्कूल बस का इंतिजार कर रहे दो स्कूली बच्चों का अपहरन कर लिया गया था और इस खबर को प्राइम न्यूस 24 ने भी बड़े जोड शोर से उठाया था अज इस मामले में पॉलिस के द्वारा दोनों बच्चों को बरामत कर लिया गया है और बच्चों के पिता को गरफतार करते हुए चार अन्य लोगों पर भी केस दर्ज करते हुए आगे की कानूनी कारिवाई शुरू कर दी है आपको बता दें के बच्चों के माबाप का घरेलू जगड़ा चल रहा था और दोनों अलग रह रहे थे पिता की तरफ से ही अपने दोनों बच्चों को अगवा कर लिया गया सब्सक्राइब आठ वजे पबलक ने फोन ते दरा देती सी के पेंड़ चाबादे लागों को शांपिशाते बंदिया कर नुवा गड़ी वजे दो स्कूर जान दे बच्चे का उर्टकों को के कर दास्पोर साइट नों फ्रार हो लिया इसका ना दो बात रंत मौका दे पह सब्सक्राइब आए कि इस कार वेड़ी अपने पती देनाल डिस्प्यूटा थे उदा ये बच्चे जान दे वेचे लाग थागा फिर वाक वाक टीमा बना के असी होदा ये जसर्ड थाना रमदा देरी बच गए और नाल उपर अपने कारवीने सी पहलागा फिर नाल लाग सब्सक्राइब आए बच्चे जान देरी बच्चे जान देरी ने बताया कि बीटते दिन दोनों बच्चों मनजोत और मनवीर को उस समय अगवा कर लिया था जब उनकी मा दोनों बच्चों को स्कूल भेजने के लिए स्कूल बस में चढ़ाने गई थी इस मामले में दोनों बच्चों को गाव जसर थाना रामदास से उनके ही पिता के घर से बरामत कर लिया गया है और बच्चों के पिता मलकीत सिंग को ग्रफतार कर चार अन्य लोगों पर केस दर्ज किया गया है बाकी लोग फरार है पुलिस जल्द ही उन्हें भी ग्रफतार करने का आश्वासन दे रही है उन्होंने बताया कि दोनों बच्चें उनकी मा को सौब दिये गए हैं प्राइम नियूस 24 के लिए जतिंदर कुंडल की रिपोर्ट